चाहे वरत हो या फिर छोटी मोटी भूख, चाहे के साथ कुछ चटपटा और टेस्टी सा स्नाक्स मिल जाता है ना तो बात ही कुछ और होती है तो चलिए आज मैं आपके लिए कर आई हूँ बहुत ही स्पेसिल सी ये वरत की नमकीन की रेसिपी जो की इंस्टेंटली बन जाती है एकदम अराम से असानी से बहुत ही कम चीजों से बन जाएगी और आप इसे वरत में भी खा सकते हैं हलो एब्रिवन मैं हूँ सारिका और आप देख रहे हैं क्रेटीव क्लास सारिका आज हम आपके लिए कराएं है नौरात्रे श्पेशल नाइन डेस की नाइन श्पेशल लोगदम नई नई रेसिपी जिसमें हम बनाएंगे वरत की बहुत ही कमाल की एकदम नई नई डिसस तो एक भी वेडियो आप मिस्स मत कीचेगा चलिए शूरू करते हैं तो इस टेस्टी से नमकीन को बनाने के लिए हमें चहिए होगा आलू और यह कच्चे आलू है मैंने इसको उबाल कर नहीं लिया है क्वांटेटी आप अपने हिसाब से कम जाधा कर सकते हैं जितने आपको यह नमकीन बनाने हैं तो मैंने आप पर पांच आलू लिये हैं और इन्हें अच्छी तरीके से छील लिया है छीलने के बाद इसको पानी में डाल देंगे और इससे हमें ग्रेट करना होगा लेकिन हमें ग्रेट करने के लिए मोटे वाले ग्रेटर का इस्तेमाल करना है आपके पास जितने मोटे वा काफी अच्छे दिखते हैं इस से जदा बारिक वाले से नहीं करना है तो चलिए सारे आलू को हम ग्रेट करेंगे और ग्रेट करने से पहले नीचे पानी डाल देते हैं जिस भी बरतर में आप कर रहे हो ताकि जो आलू के लच्छे हैं वो काले ना पड़े तो यहां पर नॉम करना है है कि यह सारे अलू लगभग हमें ग्रेट करके इसी तरीके से लेना है मैं आपको लच्छे दिखा देती हूं यह देखे है के बहुत जादे मोटे भी नहीं है और बहुत पत्ले भी नहीं है अगर आप इससे थोड़ा मोटा कर लिए तू भी चलिगा लेकिन इस से पतला बिल्कुल मत कीजेगा तो देखिए लच्छे हमारे ऐसी होने चाहिए चलिए सारे आलो को हम इसी तरीके से बहुत इध्यान से कद्धू कस कर लेंगे हाथों में ना लगे इस चिशकाप को ख्याल रखना है तो यहां देखिए मैंने सारे आलो को ग्रीट कर लिया है ले तो में स्टार्च बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए अगर थोड़ा भी स्टार्च रहता है तो आपकी जो आलो की लच्छे बनेंगे वो अच्छी तरीके से क्रिस्प नहीं बनेंगे देखिए बिल्कुल क्लियर पानी होने तक हम ने इसको वाश कर लिया है अब लेंगे य आप चाहें तो इसको इस तरीकी से सुखाने के बजाए छनी में डाल करके भी 5-10 मिनट छोड़ सकते हैं जिससे की सारा पानी निकल जाएगा लेकिन यह सबसे आसान प्रोसेस है आप इसको किसी भी कपड़े पर डालिए और अच्छी तरीके से पानी को निचोड निचोड कर कपड़े पर डाल दीजे और उसके बादी से हम पोश लेंगे और देखेंगे कि बहुत यासानी से सूख जाएंगे कुछ भी आपको इसे पंखे के नीचे आधूप में नहीं रखना है तुरंत ही आप इसको पोशिए और फटा-फट से हम इसको बनाएंगे और इन यह देख सकते हैं आप आप चाहिए तो इनको फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं जे प्लॉक बैग में रखके और जब आपको खाना हो आप इन immense तल सकते हैं या फिर अगर आपको आलू के चप्स बनाने हो तो बस कातने का तरीका चेंज कीज़े और सारा प्रे प्रोसेस आपक तो तलने के लिए याँ पर तेल गरम होने रख दिया है मेने इसमें डालेंगे थोड़े से पी नट्स क्यूंकि हम नमकीन बनारहे इस तो यहाँ पर मुंक्पली के दानने मैंने छौथाइगा क्यास पस लिये है और इनको को गरम गरम तेल में ढाल देंगे आप चाहें तो इस तरीके से फ्राइ करने के बजाए आप तवे पर भी थोड़ा सा सेख कर या रोष्ट करके भी ले सकते हैं मुंगफली के दानों को लेकिन हमने तेल गरम कर ही लिया था तो सोचा लगे हाथ हो भी भून ही लेते हैं तो में हम यह लच्छे डालते जाएंगे लेकिन एक बार में बहुत जादा मत डालिएगा उतना डालिएगा जितना कि आपकी कढ़ाई में आ जाए और इसे हम बीच पीच में इस तरीके से हिलाते रहेंगे इस लच्छो को डालते ही आप देखेंगे कि इतने सारे बबल साने देखना है तो शलिए इसको हम बेट करेंगे जब तक कि हमारे आलू के लच्छे बढ़िया से क्रिस्प नहीं होते और जो जाग है वो बिलकुल ही खतम हो जाएंगे एकदम नहीं रहेंगे तो समझ लीजे कि आपके आलू के लच्छे बिलकुल तयार है तो देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद यह जाग हैं वो काफी कम हो गए हैं लेकिन आलू के लच्छे वो अभी नरम है पूरी तरीके से क्रिस्प नहीं हुए हैं और आप देखिए थोड़ी देर के बाद हमारे आलू के लच्छे अच्छी तरीके से क्रिस्प हो चुके हैं जाग बिलकुल केचन टाल पर ताकि जो भी एक्स्ट्रा ओयल है वो निकल जाए और हमारे आलू के लच्छे बिल्कुल तयार है बाकी का बचा हुआ लॉट भी हम इसी तेल में तल लेंगे तो मैंने फ्लेम को बिल्कुल हाई ही रखा है और सारे आलू के लच्छे जो बचे हुए थे उनको भी हम डाल देंगे और सेम तरीके से क्रिस्पी होने तक तल लेंगे तो ध्यान रहे हमें फ्लेम को हाई करके तलना है बिल्कुल भी बीच में प्लेम कम नहीं होना चाहिए यानि आज बिल्कुल पॉफिक्ट इसको मिलनी चाहिए तब ही आपके लच्छे काफी अच्छे से करारे बनेंगे और लीजी ये सारे बनकर तयार है हम इनको किचिन टाल पर निकाल रहे हैं बिल्कुल हलका सा सुनेरा किया है मैंने चलिए अब इसी तेल में हम थोड़े सी काजू भी भूल लेते हैं लगभग साथ से आट दाने मैंने लिए हैं इसके अंदर आप अगर तयार है चलिए अब हम नमकीन बनाना शुरू करते हैं तो यहां आप देख सकते हैं हमारे जो लच्छे हैं कितने अच्छे से करारे बने हैं मैं आपको इन्हें तोड़ कर दिखाती हूं कि कितने क्रस्प बने हैं एक भी जो ताना है ना वह नारब नहीं है पूरी तरी किस चट पटा बनाते हैं तो इसको डाल दिया हमने एक बड़ी सिवर्तन के अंदर इसमें डालेंगे थोड़ा सा सेंधा नमक क्योंकि हम इसे वरत के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा पिंक सॉल्ट यानि सेंधा नमक डालेंगे आप अगर नॉमली ऐसे खाने के लिए बना रहे हैं तो साधा नमक भी डाल सकते हैं आधी छोटी चमच कुटी हुई काली मच डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा रालना है और अब यहां पर फ्लेवर के लिए मैंने लिए हैं पुदीने के पत्ते और यह पाउडर के फॉर्म में लिया है मैंने आपको इसकी रेसिपी के नुसार कम जादा यह कर सकते हैं और यह हमारी नमकीन का मिक्षर बिल्कुल तयार है इसको मिला लेते हैं अच्छे से देख सकते हैं तो ध्यान रहें नमक आपको बहुत ही कम डालना हैं बहुत जादे नमक डालेंगे न तो टेस्ट भीगड़ जाएगा इसलिए थोड़ सकते हैं तो नमकीन हमारी बिल्कुल तयार है व्रत के लिए आप इसको एक बर बनाईए पूरे नौ दिन तक चलेगा एक तम बढ़िया और इसको खाने से आप बोर भी नहीं होंगे बहुत जादे मज़ेदार लगती है तो जब भी आपको टी टाइम में कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा हो तो इस नमकीन से बतर व्रत के लिए तो कुछ होई नहीं सकता तो जरूर से एक बर ट्राय कीजिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर से बताएगा व्रत की और भी रेसिपी अगर आप देखना चाते हैं तो मैंने वीडियो से एक बार बनाईए और रेसिपी पसंद आई तो लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बोलिएगा चलिए फिर मुलाकात होगी आपसे अगली एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक के लिए टेक केर और बाबाई